क्या हम लोग Redmi K50i 2023 में लेकर के एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं? लिटरली इस वीडियो में हम लोग ये जानने वाले हैं। तो ही guys welcome back to our brand new latest video of Roast Gaming 2.0। Guys कैसे हो आप लोग? आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं क्या 20,000 के अंदर Redmi K50i एक बेस्ट चॉइस है, एक बेस्ट फोन है या फिर वर्स्ट फोन है। लिटरली इसके बारे में फुल डिटेल में रिव्यू देने वाला हूँ, प्रोज एंड कॉन्स सबकी बात करेंगे। तो भाई डेफिनेटली इस वीडियो को देखना, तुम्हारा अगर ये फोन लेने का मन है तो, और नहीं भी मन है तो भाई फ्यूचर में हो सकता है, तो वीडियो को ध्यान से देख लेना। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं Redmi K50i के प्रोज के बारे में। तो भाई सबसे पहला तो प्रो यही निकल के आता है जिससे भाई एटी परसेंट ऑफ the audience तो इस फोन को लेती ही लेती है बीस हजार के अंदर, वो है भाई बीजीएमआई एंड पबजी मोबाइल में 90 एफपीएस का सपोर्ट। भाई जब से ये फोन लॉन्च हुआ है ना तब से इसके अंदर 90 एफपीएस का सपोर्ट है, और लिटरली अभी फिलहाल बीजीएमआई के अंदर तो 90 एफपीएस का सपोर्ट इनेबल है ही नहीं, लेकिन जब बीजीएमआई के अंदर अगेन से अगले अपडेट में 90 एफपीएस का सपोर्ट आएगा तो ये फोन अगेन से उसको ऐड कर देगा, और पबजी में ऑलरेडी ये 90 एफपीएस में चलता है। तो भाई सबसे बड़ा तो इसका प्रो ये है, और दूसरा प्रो भाई कम नहीं है। यहाँ पे दूसरा प्रो इसका प्रोसेसर है। इसका प्रोसेसर गाइस आपको मिल जाता है मीडियाटेक डायमेंसिटी 8100 प्रोसेसर, जो कि काफी ज्यादा बेस्ट प्रोसेसर है अंडर 20 के रेंज। तो भाई इस प्रोसेसर को बीट करना बहुत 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 ज्यादा मुश्किल है। और साथ साथ में गाइस यहाँ पे आपको लिक्विड एफएफएस डिस्प्ले मिल जाती है 144 हर्ट्ज की। लिटरली गाइस 144 हर्ट्ज की डिस्प्ले है, यानी कि अगर कभी गेम में 120 एफपीएस भी आया ना तो वो भी बहुत आराम से ये फोन चला देगा, क्योंकि प्रोसेसर भी कैपेबल है, डिस्प्ले भी कैपेबल है। और भाई लिक्विड एफएफएस डिस्प्ले यानी कि आपको जो टच करने पे फीलिंग होती है ना हीट की, वो बिल्कुल नहीं आएगी। आपको यहाँ पे काफी ज्यादा फोन जो है ना वो ठंडा देखने को मिलेगा, कूल डाउन देखने को मिलेगा। और भाई यहाँ पे काफी सारे आपको फीचर देखने को मिल जाते हैं। और सबसे बड़ी बात है ना भाई इसकी बड़ी वाली बैटरी। तो गाइस इसकी बैटरी आपको देखने को मिल जाती है पांच हजार अस्सी एम एच की, जो कि काफी ज्यादा लॉन्ग लास्टिंग बैटरी है। एंड डेफिनेटली इसका बैटरी बैकअप भी काफी ज्यादा अच्छा है। अभी से ही नहीं, शुरू से इसके बैटरी पे आप अगर कंटिन्यूअस गेमिंग करते हो तो आपको साढ़े पांच से छह घंटे लग जाने वाले हैं यहाँ पे फोन को हंड्रेड से जीरो करने में। बीजीएमआई की ही बात कर रहा हूं मैं। तो भाई बैटरी इसका सबसे बड़ा वाला प्लस फैक्टर है। प्रोसेसर भी अच्छा है, डिस्प्ले भी अच्छा है, बैटरी भी अच्छा है। और साथ साथ में गाइस यहाँ पे चार्जर की बात करूंगा ना, आप लिटरली दिल से खुश हो जाओगे, आप बोलोगे अब भी जा रहे हो फोन को खरीदने। भाई इसके अंदर आपको 67 वाट की टर्बो चार्जिंग देखने को मिल जाती है और वो बैटरी को काफी ज्यादा तेजी में चार्ज कर देता है। विद इन आवर आपका बैटरी यहाँ पे फुल चार्ज हो जाता है जीरो से। तो भाई आपको बैटरी बैकअप अच्छा देखने को मिल रहा है, आपको यहाँ पे डिस्प्ले अच्छा देखने को मिल रहा है, आपको यहाँ पे प्रोसेसर अच्छा देखने को मिल रहा है। और साथ साथ में गाइस इसके कैमरा की बात कर लेना तो 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, साथ साथ में बैक कैमरा आपको चौसठ मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है, जो भी काफी अच्छा ब्राइट इमेज खींच करके देता है। तो भाई इतने सारे प्रोज है, तो बात कर लेते हैं इसके कॉन्स के बारे में, ठीक है। प्रोज इतने सारे हैं कि आपको तुरंत मन कर जाएगा खरीदने का, लेकिन भाई यहाँ पे कॉन्स भी कुछ कम नहीं है। कॉन्स में सबसे बड़ा कॉन है भाई इसका अपडेट, ठीक है। अब बोलोगे भाई अपडेट कैसे सबसे बड़ा कॉन है, तो भाई जब से ये फोन में अपडेट आया ना, अपडेट के साथ साथ नए बग्स एंड ग्लिचेस आने स्टार्ट हो चुके हैं। कितने बार ऐसा होता है कि गेम खेलते खेलते आपका गेम ऑटो क्रैश हो जाता है, कितने बार ऐसा होता है भाई कि आपका गेम में जो है एक्सटर्नल साउंड आने लगता है, और साथ साथ में कितने बार आपका फोन जो होता है ना अचानक से स्टक हो जाता है। लेकिन ये सब प्रॉब्लम आ रही है अपडेट में, तो डेफिनेटली ये नेक्स्ट अपडेट में फिक्स भी हो सकती है। लेकिन मैं क्या रिकमेंड करूंगा ना भाई, अगर आप इस फोन को खरीदते हो तो आपको यहाँ पे फोन को कभी भी अपडेट नहीं करना है। एमआई के फोन को अगर आप जितना ज्यादा अपडेट करोगे ना भाई, उतना ज्यादा आपका फोन का परफॉर्मेंस डाउनग्रेड होता है। ये एमआई के हर फोन में होता है। तो भाई आपको जिस भी वर्जन पर डब्बा वर्जन देखने को मिलता है ना, यानी कि बेस वर्जन, लिटरली उसी पे आपको फोन को रखना चाहिए। और मैं भी यही रिकमेंड करूंगा कि आप अपने फोन को अपडेट नहीं करना अनटिल अनलेस आपको सिक्योरिटी की ज्यादा चिंता है, गेमिंग की नहीं, ठीक है। अगर गेमिंग के लिए पर्सपेक्टिव से खरीदना चाहते हो, जो कि मैक्सिमम ऑफ the player खरीदेंगे, तो अपडेट मत करना गाइस। और लिटरली यही इसका सबसे बड़ा वाला कॉन है। इसके अलावा मुझे इस फोन के अंदर कोई भी कॉन देखने को नहीं मिला। और तुम ही बताओ भाई क्या कॉन होगा, कैमरा अच्छा है, बैटरी अच्छा है, डिस्प्ले अच्छा है और साथ साथ में प्रोसेसर भी अच्छा है। तो भाई इतने सारे अच्छे थिंग है। और भाई एक सौ चौवालीस हर्ट्ज की डिस्प्ले है, वो भी लिक्विड एफएफएस डिस्प्ले, तो भाई क्या चाहिए। और बंदे को बीस हजार के अंदर भाई इतने सारे थिंग मिल रहा है, तो भाई डेफिनेटली जाकर परचेस कर सकते हो। और मैं रिकमेंड करूंगा ना गाइस, तुम थोड़ा वेट कर लो, अगर अमेजॉन के ग्रैंड इंडियन सेल का वेट करना चाहते हो या फिर रक्षाबंधन सेल का वेट करना चाहते हो, जो कि with in a month start हो जाएंगे। और उसके अंदर जहां तक लीक्स निकल के आ रही है, फोन का दाम सस्ता हो जाएगा। तो जितना ज्यादा सस्ता में तुम्हें मिल जाए भाई, उतना ज्यादा तुम्हारा बेनिफिट है। और भाई तुम्हारा बेनिफिट करा के मुझे भी अच्छा लगेगा। तो भाई यही था आज के वीडियो में, होपफुली तुमको आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Bye bye, thank you so much for watching. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, और कमेंट्स में जरूर बताना भाई तुमको ये रिव्यू कैसा लगा और नेक्स्ट रिव्यू तुमको किस फोन के बारे में चाहिए। Bye bye, be safe, take care, sayonara.